नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने राज्यों के मुख्यमंत्री व उपायुक्तों से कोरोना पर की बात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यों के मुख्यमंत्री तथा जिलों के उपायुक्तों के साथ ऑनलाइन बैठक की। इसमें झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren और रांची के उपायुक्त छवि रंजन भी शामिल हुए। बैठक में प्रधानमंत्री ने कोरोना के हालात का जायजा लिया। बैठक में मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव सहित सभी अधिकारी मौजूद थे। रांची डीसी को भी वहीं बुलाया गया था। बता दें, प्रधानमंत्री से सीधी उनकी बात नहीं हुई। प्रधानमंत्री ने उन जिलों के अधिकारियों से बात की जहां कोरोना संक्रमण की दर दस फीसदी से अधिक है। बता दें, झारखंड में पलामू, लातेहार, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम तथा बोकारो इस श्रेणी में हैं। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों की माने तो राज्य के धनबाद, गढ़वा, गिरिडीह, कोडरमा एवं पलामू जिले के कुछ भागों में हल्के दर्ज के मेघगर्जन की संभावना है। इस दौरान वज्रपात के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। बता दें, राज्य में 21 मई को तेज हवा व हल्की बारिश होने की संभावना है। वहीं 22 मई से मौसम के शुष्क रहने का अनुमान है। दो जून तक झारखंड वापस आ सकते हैं शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो गुरुवार को चेन्नई के एमजीएम हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गए हैं। फिलहाल अगले और 10 दिन तक चेन्नई में ही रुके रहेंगे। चिकित्सक उन्हें घर भेजने से पहले किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। संभावना है कि शिक्षा मंत्री आगामी दो जून तक झारखंड वापस लौट सकते हैं। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पुत्र अखिलेश महतो और मंत्री के आप्त सचिव लोकेश्वर महतो ने बताया कि मंत्री जगरनाथ महतो पूरी तरह स्वस्थ हो गए हैं। शिक्षकों के वेतन के लिए सात सौ करोड़ रुपए जारी। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने गुरुवार को अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों, संस्कृत विद्यालयों, मदरसा एवं अन्य कोटि के विद्यालयों के शिक्षकों के वेतन की राशि जारी कर दी है। निदेशालय ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को 23 मई तक बिल कोषागार में जमा करने के निर्देश दिए हैं ताकि शिक्षकों को समय पर वेतन मिल सके। जैक बोर्ड की दसवीं परीक्षा हो सकती है रद्द। सीबीएसई और आईसीएसई की तर्ज पर झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की मैट्रिक की परीक्षा भी रद्द हो सकती है। बता दें, कोरोना के बढ़ते मामले और बच्चों को प्रभावित करने वाली संभावित तीसरी लहर को देखते हुए सरकार इस पर निर्णय ले सकती है। इस पर एक जून को बैठक होनी है, जिसमें मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा को लेने या नहीं लेने पर अंतिम फैसला होगा। रांची में पुलिस लाठीचार्ज। राजधानी रांची के मोराबादी मैदान के पास लगे हॉट बाजार में पुलिस को लाठी चटकानी पड़ी। दरअसल यहां शारीरिक दूरी की धज्जियां उड़ रही थी। बता दें, लालपुर थाने के पुलिस ने पहले अनाउंसमेंट के जरिए लोगों को शारीरिक दूरी का पालन करने का निर्देश दिया। इसके बावजूद लोगों की भीड़ बढ़ती ही गई। जब कोई उपाय नहीं दिखा तब पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा। बता दें, बाजार में करीब एक दर्जन पुलिस के जवान दुकानों को बंद कराने लगे। उस वक्त अफरा तफरी मच गई। लोग इधर उधर भागने लगे। दुकानदार भी अपने सामानों को जल्दीबाजी में समेटने लगे।
गुमला के सात सौ अठहत्तर गांव में दस हजार से अधिक लोग बीमार। गुमला जिले के गांवों में तेजी से कोरोना वायरस बढ़ रहा है। कई गांव पूरी तरह प्रभावित हो रहा है। बता दें, गुमला जिले में नौ सौ तिरपन गांव हैं, जिसमें अब तक सात सौ अठहत्तर गांवों तक सर्दी, बुखार, खांसी के लक्षण वाले लोग हैं। गुमला प्रशासन ने सर्वे कराया है, जिसमें सात सौ अठहत्तर गांव में दस हज़ार एक सौ तीन लोग बीमार मिले हैं। इन लोगों में कोरोना जैसे लक्षण है, लेकिन इसमें हजारों लोग अस्पताल में जांच कराने नहीं जा रहे हैं। गांव के ही झाड़ फूंक करने वाले भगत या फिर झोला छाप डॉक्टर से ग्रामीण इलाज करा रहे हैं। हालांकि इसमें कई लोग प्रशासन के समझाने के बाद अस्पताल में आकर जांच कराए हैं। झारखंड में गुरुवार को एक सौ पचपन लोग गिरफ्तार, तेईस पर एफआईआर। झारखंड में लॉकडाउन के दौरान 16 मई से जारी सख्ती के पांचवें दिन भी झारखंड पुलिस ने पूरी सख्ती के साथ ई पास, मास्क आदि की जांच की। राज्य में गुरुवार को एक हज़ार आठ जगहों पर चेक पॉइंट बनाया गया था, जहां चेकिंग के दौरान लॉकडाउन उल्लंघन के मामले में बारह सौ चौंसठ लोग पकड़े गए। बता दें, इसी तरह बिना मास्क के भी पैंतीस सौ बासठ लोग पकड़े गए हैं। झारखंड पुलिस ने लॉकडाउन उल्लंघन व बिना मास्क में पकड़े गए लोगों से बारह लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ पचास रुपये जुर्माना वसूला। इस दरमियान कुल चौबीस प्राथमिकियां दर्ज की गई और अभियान के दौरान कुल एक सौ पचपन लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। झारखंड सरकार ने कोविन की जगह अमृत वाहिनी ऐप से टीकाकरण की मांग की। झारखंड सरकार ने टीकाकरण में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में आ रही अड़चनों को समाप्त करने और राज्य सरकार द्वारा निर्मित अमृत वाहिनी ऐप के जरिए राज्य के लोगों को टीका दिए जाने की प्रक्रिया को मंजूरी देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिका में राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से आग्रह किया है कि वे कोविन ऐप की जगह अमृत वाहिनी ऐप के इस्तेमाल करने की इजाज़त देने का निर्देश जारी करे। बता दें, झारखंड सरकार की याचिका में कहा गया है कि झारखंड में अठारह से पैंतालीस वर्ष की उम्र के लोगों की संख्या लगभग एक पॉइंट चार करोड़ से ज़्यादा है। सभी को वैक्सीन दिए जाने की ज़रूरत है ताकि झारखंड में कोरोना की तीसरी लहर के आने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई जा सके। झारखंड में दो हज़ार छप्पन नए केस मिले हैं। झारखंड में साठ की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या सैंतालीस सौ चौदह है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छब्बीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह है। भारत में दो लाख उनसठ हज़ार एक सौ पैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पैंसठ है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीस लाख बाईस हज़ार नौ सौ पचपन है। बता दें, भारत में तीन लाख संतावन हज़ार एक मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी तैंतालीस सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में दो हज़ार छप्पन नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ सतहत्तर, चतरा से छब्बीस, देवघर इक्यासी, धनबाद एक सौ तिरानवे, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम एक सौ बयासी, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह तिरासी, गोड्डा छब्बीस, गुमला बासठ, हजारीबाग एक सौ पचहत्तर, जामताड़ा बयालीस, खूंटी इक्यावन, कोडरमा पचहत्तर, लातेहार पचपन, लोहरदगा उनचास, पाकुड़ ग्यारह, पलामू एक सौ तीस, रामगढ़ छियानवे, रांची दो सौ पचहत्तर, साहेबगंज उन्नीस, सरायकेला अड़तीस, सिमडेगा बानवे, पश्चिमी सिंहभूम से छियासी मरीज मिले हैं।
झारखंड में तैंतालीस सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से 105, चतरा 110, देवघर बानवे, धनबाद 109, दुमका पचपन, पूर्वी सिंहभूम छः सौ, गढ़वा उनचास, गिरिडीह एक सौ बासठ, गोड्डा तिरासी, गुमला दो सौ इक्यासी, हजारीबाग दो सौ अंठावन, जामताड़ा बानवे, खूंटी एक सौ ग्यारह, कोडरमा निन्यानवे, लातेहार दो सौ इक्कीस, लोहरदगा एक सौ छप्पन, पाकुड़ एक सौ चौंतीस, पलामू दो सौ पच्चीस, रामगढ़ एक सौ नवासी, रांची सात सौ छियानवे, साहेबगंज सात, सरायकेला एक सौ चौदह, सिमडेगा छत्तीस, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ बयालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। केंद्र सरकार ने राज्यों से कहा ब्लैक फंगस को घोषित करे महामारी। केंद्र ने राज्यों से कहा है कि वह ब्लैक फंगस को महामारी रोग अधिनियम के तहत अधिसूचित करे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों से महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत म्यूकर माइकोसिस को एक अधिसूच्य बीमारी बनाने का आग्रह किया है। बता दें, राज्यों से कहा गया है कि वह सभी मामलों की रिपोर्ट करे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि सभी सरकारी, निजी स्वास्थ्य केंद्र और मेडिकल कॉलेज और आईसीएमआर द्वारा जारी दिशा निर्देश का पालन करेंगे। इसका मतलब है कि ब्लैक फंगस के सभी पुष्ट या संदिग्ध मामले की जानकारी स्वास्थ्य मंत्रालय को देनी होगी। निजी वाहन से सफर कर रहे हैं तो ई पास लेना होगा। High court. झारखंड high court ने निजी वाहन चलाने के लिए ई पास की अनिवार्यता को चुनौती देने वाली जनहित याचिका को सुनवाई के बाद गुरुवार को खारिज कर दिया। बता दें, चीफ जस्टिस रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने सुनवाई के दौरान मौखिक रूप से कहा कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण को रोकने के लिए सरकार ने पॉलिसी बनाई है, ई पास लेकर आवागमन की इजाजत दी है, कोर्ट इसमें हस्तक्षेप नहीं करेगा। झारखंड के बहत्तर हजार पाँच सौ पच्चीस कोरोना मरीजों को मिला मेडिकल किट। घर में रहकर इलाजरत कोविड नाइन्टीन के मरीजों को राज्य सरकार मेडिकल किट दे रही है। इसमें आवश्यक दवा से लेकर अन्य सामग्री होती है। बता दें, अब तक बहत्तर हजार पाँच सौ पच्चीस मरीजों के बीच मेडिकल किट बढ़ चुका है। सरकार का निर्देश है कि जो भी बीमार हो, चाहे वह कोरोना संक्रमित हो या नहीं, उनमें लक्षण भी है तो उन्हें मेडिकल किट दिया जाना है। बता दें, राज्य में सबसे अधिक रांची जिले में मेडिकल किट बांटे गए हैं। यहाँ तेरह हजार नौ सौ तिरानवे लोगों को किट दिया गया है। देश में उत्तर प्रदेश के बाद झारखंड में कोरोना का संक्रमण सबसे कम। झारखंड में लागू लॉकडाउन तथा लोगों के धैर्य के सुखद परिणाम सामने आ रहे हैं। यहाँ कोरोना संक्रमण में लगातार कमी आ रही है। संक्रमण के मामले में अब झारखंड की स्थिति पूरे देश में सबसे अच्छी हो गई है। बता दें, वर्तमान में पूरे देश में उत्तर प्रदेश के बाद झारखंड में कोरोना का संक्रमण सबसे कम है। पिछले सप्ताह 10 से 16 मई के दौरान झारखंड में कोरोना की संक्रमण दर सात पॉइंट जीरो नौ फीसद थी, जबकि तेलंगाना और उत्तर प्रदेश में यह दर क्रमशः सात पॉइंट जीरो एक तथा छः पॉइंट छः सात फीसद थी।
हजारीबाग में ऑक्सीजन सिलेंडर चोरी पर हाई कोर्ट ने सरकार से मांगी रिपोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने हजारीबाग मेडिकल कॉलेज से ऑक्सीजन सिलेंडर की चोरी मामले में राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने सरकार को इसकी पूरी रिपोर्ट अदालत में पेश करने का निर्देश दिया है। बता दें, हजारीबाग के शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल से ऑक्सीजन सिलेंडर व रेगुलेटर की चोरी की खबर सामने आने के बाद अदालत ने मामला का स्वतः संज्ञान लिया है। घर घर जाकर कोरोना जांच करेगी साहिया व आंगनबाड़ी सेविका, बारह दिनों तक पूरे राज्य में विशेष अभियान। झारखंड सरकार ने कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए व्यापक जांच अभियान चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, यह जांच अभियान 25 मई से 5 जून तक गांवों और शहरों दोनों क्षेत्रों में चलाया जाएगा। इसमें चालीस हजार साहिया, तीस हजार आंगनबाड़ी सेविका व सहायिका, सखी मंडल के सदस्य घर घर जाकर सर्वे करेंगी। बता दें, इस दौरान जिन व्यक्तियों में कोरोना के लक्षण जैसे सर्दी, बुखार, खांसी व अन्य लक्षण मिलेंगे, उनकी कोरोना जांच प्रखंड स्तर पर बनाए गए आरएटी बूथों पर कराई जाएगी। बता दें, ये बूथ किसी स्कूल, पंचायत भवन, सामुदायिक भवन आदि में बनाए जाएंगे। यहाँ रैपिड एंटीजन टेस्ट से लोगों की कोरोना जांच होगी। संक्रमण के तीसरे लहर से निपटने के लिए क्या तैयारी कर रही है राज्य सरकार? हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में गुरुवार को कोरोना संक्रमण की रोकथाम के मामले में सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने कोरोना संक्रमण के तीसरी लहर से निपटने के लिए राज्य सरकार की ओर से की जा रही तैयारियों पर की रिपोर्ट मांगी है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि कोरोना के तीसरे लहर की आशंका को देखते हुए राज्य में क्या क्या तैयारी की जा रही है और कितना काम पूरा कर लिया गया है। अदालत ने इस मामले में अगले सप्ताह रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। इंटरमीडिएट की परीक्षा अगस्त तक। मैट्रिक की परीक्षा रद्द होने की स्थिति में सरकार इंटरमीडिएट की परीक्षा पर फोकस कर सकती है। बता दें, इसका आयोजन कोरोना के मामले कम होने पर अगस्त तक किया जा सकता है। इसके पैटर्न में भी कुछ बदलाव करने पर सहमति बन सकती है ताकि छात्र छात्राओं को दिक्कत ना हो। बता दें, इंटरमीडिएट की परीक्षा नहीं लेने से मार्क्स के आधार पर विश्वविद्यालय में ग्रेजुएशन में नामांकन में समस्या आ सकती है। बड़ी संख्या में प्रवासी श्रमिकों के आवागमन को देखते हुए तैयारियों में जुटा देवघर प्रशासन। देवघर उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में प्रवासी श्रमिकों के आवागमन को लेकर की जाने वाली व्यवस्था, कोरोना संक्रमण के संभावित तीसरी लहर, शहरी व ग्रामीण क्षेत्र अंतर्गत कोविड रोकथाम के अलावा प्रखंड एवं पंचायत स्तर पर कोविड टास्क फोर्स के गठन के पश्चात किए जा रहे कार्यों की ऑनलाइन समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान उपायुक्त ने प्रखंड व पंचायत स्तरीय कोविड टास्क फोर्स टीम के द्वारा किए जाने वाले विभिन्न कार्यों व जागरूकता कार्यक्रमों से सभी को अवगत कराया।
बिना ई पास नहीं होने दे आवाजाही, पलामू आयुक्त। कोविड 19 गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन और संक्रमण की शीघ्र रोकथाम को लेकर पलामू आयुक्त जटाशंकर चौधरी एवं डीआईजी राजकुमार लकड़ा गुरुवार को हरिहरगंज एवं हुसैनाबाद के दंगवार स्थित अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान आयुक्त ने चेक पोस्ट पर पूरी सख्ती बरतने का निर्देश दिया। उन्होंने दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों के लिए चेक पोस्ट पर ही कोविड जांच एवं अन्य व्यवस्थित व्यवस्थाओं का देख संतोष प्रकट करते हुए और सख्ती बरतने का निर्देश दिया। किसानों के लिए सरकार विशेष पैकेज का ऐलान करे, बंधु तिर्की। कोरोना काल में सबसे अधिक चौतरफा नुकसान प्रदेश के उन लाखों किसानों को उठाना पड़ रहा है जो एक तरफ सरकार के द्वारा धान अधिप्राप्ति केंद्रों में अपने उत्पादित धान बेचने के बाद भी उन्हें अभी तक पूरी राशि का भुगतान नहीं मिल पाया है। उक्त बातें मांडर विधायक बंधु तिर्की ने गुरुवार को कही। उन्होंने कहा कि महीनों पहले एक बार आधे अधूरे राशि का भुगतान जैसे तैसे कर दिया गया। सोलह नक्सलियों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाने की स्वीकृति। झारखंड के नक्सल प्रभावित गिरिडीह जिले में सक्रिय भाकपा माओवादियों की हिंसक वारदातों पर विराम लगाने के लिए प्रशासन ने कार्रवाई तेज कर दी है। बताया जाता है कि एक ओर जहां जिले के नक्सल ग्रसित पारसनाथ पर्वत के इलाके में 25 लाख के इनामी कुख्यात नक्सली अजय महतो उर्फ टाइगर के कैंप किए जाने की सूचना मिली। इसके बाद जिला पुलिस प्रशासन पूरे इलाके में नक्सली दस्ते की तलाश में जुटा है। वहीं दूसरी ओर गिरिडीह के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने इनामी अजय महतो के अलावा पंद्रह अन्य नक्सलियों के खिलाफ देशद्रोह कानून की धाराओं के तहत मुकदमा चलाने को लेकर राज्य सरकार से अनुशंसा कर स्वीकृति मांगी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.